Today we'll be dealing with 30 day strategy for CLAT. जैसा कि आपको पता है कि फर्स्ट दिसंबर को जो है CLAT होने वाला है और आने वाले तीस महीनों में, यानी कि जो एक महीना बाकी रह गया नवंबर का, उसमें हमें जो है क्या करना चाहिए, उसके लिए अलग अलग सेक्शंस के लिए अलग अलग वीडियोस जो हैं Law Prep Tutorial के वेब यूट्यूब चैनल पे जो है अपलोड किए गए। आज हम देखेंगे कि हमें लीगल के लिए जो है क्या करना चाहिए, कि कैसे हम जो है लीगल को एस कर सकते हैं। As we all know, legal carries the most marks, रफली around 32 marks are devoted to legal section. तो सबसे बड़ा भी जो है ये पोर्शन है और सबसे स्कोरिंग पोर्शन भी जो है लीगल है। You get to have 32 questions from legal section. अब लीगल सेक्शंस को कैसे टैकल करना है, इन 30 दिनों में हमें क्या करना है कि हम जो है CLAT में जो है बहुत अच्छा स्कोर कर पाए लीगल में, ठीक है। तो सबसे पहले हमें करना है लीगल बेसिक्स। अब लीगल बेसिक्स का मतलब क्या है कि जितने भी जो टॉट के, कॉन्ट्रैक्ट के, कॉन्स्टिट्यूशन के, एज वेल एज क्राइम के जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो हमें एक बार वापस जो है रिवाइज करने हैं। अगर मुझे लगता है कि जैसे मान लो कि मुझे रॉबरी, अगर मुझे लगता है कि मुझे रॉबरी और थेफ्ट, रॉबरी और थेफ्ट या फिर डेकॉइटी और थेफ्ट या फिर डेकॉइटी और रॉबरी, इनमें मुझे फ़र्क नहीं पता है या मुझे इनके कॉन्सेप्ट नहीं पता है, या फिर criminal breach of trust CBT, उसका कॉन्सेप्ट मुझे नहीं पता है, तो एक बार मुझे वो रिवाइज करना है। वो रिवाइज करने से फ़ायदा ये होगा कि आपके वो कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे, साथ ही साथ जो है आपके क्वेश्चंस भी जो है उनके बेसिस पे सही हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको बेसिक्स जो है वो करने हैं। अगर आपको लगता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में मेरा थोड़ा सा वीक पोर्शन है, तो कॉन्स्टिट्यूशन में जो है आपको फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं वो अच्छे से पढ़ने हैं और उनको देखना है कि कैसे वो अप्लाई होते हैं। अगर आपको लगता है कि रिट्स में आपको थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है तो रिट्स का पढ़ना है। तो वो अकॉर्डिंगली हर एक पर्सन का जो है अलग अलग सिनेरियो का अलग, हर एक पर्सन का जो है अलग अलग वीकनेस होगी, अलग अलग स्ट्रेंथ्स होगी। तो आपको खुद को जो आइडेंटिफाई करना है कि मुझे Legal Reasoning में जो है कौन सा पोर्शन मेरा वीक है, कौन सा मेरा स्ट्रॉन्ग है। वीक जो है उस पर मुझे थोड़ा सा जो है ज़्यादा ध्यान देना है। तो पहले सबसे पहले हमें लीगल बेसिक्स जो होंगे वो हमें कवर करने हैं, ठीक है। लीगल बेसिक्स हमें जो है कवर करने हैं। अब लीगल बेसिक्स हम लोग कवर क्यों करें, जब ये एक बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि लीगल जो बेसिक लीगल क्वेश्चंस होते हैं उतने नहीं आते हैं, बहुत कम प्रोबेबिलिटी होती है कि वो आ जाए डायरेक्टली। लेकिन उसको बेसिक्स को कवर कवर करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि वो बेसिक्स ही जो है आपकी रूट्स जो है वो स्ट्रॉन्ग करते हैं। अगर आपके बेसिक्स स्ट्रॉन्ग होंगे तो उससे आपके जो करंट लीगल के जो क्वेश्चंस आएंगे वो भी आपके ईजिली जो है वो सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले लीगल बेसिक्स करने, लीगल बेसिक्स करने के बाद जो है आपको करना है लीगल एक्सप्रेस। अब लीगल एक्सप्रेस कहाँ मिल जाएगी? लीगल एक्सप्रेस जो है Law Prep Tutorial की वेबसाइट पे जो है आपको मिल जाएगी। It is <coughs> <coughs> इस साल के जितने भी लीगल करंट अफेयर्स होंगे, ठीक है, they will be available in Legal Express. एकदम कंसाइज फॉर्म में, एकदम रेडी टू गो वाले फॉर्म में जो है आपको जितने भी इस साल के लीगल करंट अफेयर्स हुए हैं वो आपको इसके थ्रू जो है मिल जाएंगे। उन कॉन्सेप्ट्स भी जो उसमें समझा रखे हैं और जो भी न्यूज़ होंगी वो सब इसमें जो है बता रखी है। इसी के साथ उसमें क्वेश्चंस भी होंगे, तो आप वो क्वेश्चंस भी जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। So will get, you will have double benefit in this. एक तो आपको लीगल जो, अ, लीगल करंट अफेयर्स है वो आपको नॉलेज हो जाएगी और साथ ही साथ उसके ऊपर क्वेश्चंस भी जो आपको मिल जाएंगे। Okay, so will have to do that. उसके बाद आता है कि नेक्स्ट हमें क्या करना है। नेक्स्ट करना है हमें लीगल करंट अफेयर्स कंपाइलेशन। अब लीगल करंट अफेयर्स कंपाइलेशन हमें कहाँ मिल जाएगी? जैसे कि इस साल हमने देखा है कि बहुत सारे अलग-अलग जो है, बहुत सारे अलग, अ, अलग-अलग और बड़े-बड़े डिसीजन जो है इस साल आए हैं। साथ ही साथ इस साल जो है फर्स्ट जुलाई 2024 को जो है जो न्यू क्रिमिनल लॉज हैं वो इंप्लीमेंट हुए हैं। तो इन सब का जो है एकदम एग्जैक्ट तरीके से समझाया हुआ, एक्सप्लेन किया गया, प्लस उनके ऊपर क्वेश्चंस भी जो है आपको मिल जाएंगे। और वो आपको कहाँ मिलेंगे? आपको मिलेंगे <coughs> Law Prep Tutorial की वेबसाइट पर। ठीक है, जब आप Law Prep Tutorial की वेबसाइट खोलोगे तो उसमें जो ई लाइब्रेरी होगा, ई लाइब्रेरी में आपको फिल्टर लगाना है। First you have to apply the filter public, public filter apply करने के बाद Legal Reasoning वाला फिल्टर अप्लाई करना और उसको फिर अप्लाई फिल्टर करने के बाद जो है आपको ये तीन जो है पीडीएफ्स दिखेंगी। पहली है CLAT conclave legal GK answer key, second is CLAT, uh, legal GK CLAT conclave part 1, third is legal GK CLAT conclave part 2। तो इसमें जो CLAT कॉन्क्लेव पार्ट 1 और पार्ट 2 है उसमें इस साल के जितने भी इंपॉर्टेंट जजमेंट्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट लीगल <coughs> न्यूज़ रही हैं, उनको एक्सप्लेन कर रखा है, साथ ही साथ उनके ऊपर क्वेश्चंस भी जो है वो बना रखे हैं। ठीक है, और उनके जो आंसर की है वो यहाँ पे गिवन है, तो आपको वो भी जो है सॉल्व करना। That will be very helpful for you when you will be tackling your <coughs> CLAT exam on first December 2024। ठीक है, तो आपको ये तीन चीज़ें करनी है। सबसे पहले हमें एक बार वापस रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है? सबसे पहले हमें लीगल बेसिक्स करने हैं, उससे हमारी रूट्स जो होगी स्ट्रांग होगी। फिर उसके बाद हमें लीगल एक्सप्रेस करनी है ताकि हमें जो है आइडिया रहे कि क्या क्या लीगल करंट अफेयर्स इस साल हुए हैं। लास्ट में हमें लीगल करंट अफेयर्स कंपाइलेशन जो है वो पूरे एक साथ जो है पूरे साल भर की जो वो बना रखी है, जिसमें जितने भी साल भर में इंपॉर्टेंट लीगल इवेंट्स हुए हैं या फिर जजमेंट्स आए हैं उनके बारे में जो है एक्सप्लेन भी कर रखा है, साथ ही साथ जो है क्वेश्चंस भी बना रखे हैं। ठीक है, तो वो आपको सॉल्व करनी है। So you have to do this in this month of November. ठीक है, उसके साथ जो लास्ट चीज़ है और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ भी है वो क्या है? वो ये है कि आपको जो है तीन चीज़ें करनी है। फर्स्ट इज प्रैक्टिस। आपको तीन चीज़ें जो है इम्पोर्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको करनी ही करनी है। First is practice, second is practice and third is practice. जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो जाए उतना ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ठीक है, अब प्रैक्टिस के लिए आपको क्या करना है, एक तो आपको मॉक्स करने हैं। अब मॉक्स भी जो करने हैं वो वाले मॉक्स करने हैं जो कि क्वालिटी मॉक्स हो।
because this is a high time. और अभी जो है आप मॉक्स की क्वालिटी पे जो है कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, तो मॉक्स वही लीजिए जो कि क्वालिटी मॉक्स हो। That is you should have, you should take Law Prep Tutorials mocks, ठीक है, because they have a very good quality. तो उस क्वालिटी मॉक्स को आप सॉल्व कीजिए, उसको अच्छा सॉल्व करने के बाद जो है उनको एनालाइज करना भी ज़रूरी है, उनको एनालाइज करना भी जो है ज़रूरी है कि आपकी मिस्टेक्स, जैसे मान लीजिए कि एक पैराग्राफ है उसमें पांच क्वेश्चन है, पांच क्वेश्चन में आपने जो है चार से किए, एक आपका गलत हो गया, फोर करेक्ट एंड वन रॉन्ग। तो उस वन रॉन्ग में जो एक गलत हुआ है उसमें आपने क्या मिस्टेक की है, क्या आपकी सिली मिस्टेक्स थी, क्या ये आपकी यस यस नो नो में कंफ्यूजन था, या फिर आपने जो इंटरप्रिटेशन गलत किया, या फिर आपने पैसेज जो है वो ढंग से नहीं समझा। तो उस टाइप ऑफ मिस्टेक्स को आइडेंटिफाई कीजिए और उसके ऊपर वर्क कीजिए, ठीक है। ऐसे जब आप मॉक्स देंगे तो मॉक्स की जितने भी मॉक्स आप देते हैं उन सब में एक बार आप आइडेंटिफाई कीजिए कि आप कौन सी मिस्टेक जो है वो बार बार कर रहे हैं। क्या वो सिली मिस्टेक है जो आप बार बार कर रहे हैं, क्या वो यस यस नो नो वाली है जिसमें आप कंफ्यूज हो जाते हैं बार बार, या फिर वो जो है इंटरप्रिटेशन की मिस्टेक है, या फिर आपने जो है उस क्वेश्चन को जो है ढंग से नहीं पढ़ा था। तो ऐसी मिस्टेक्स को आइडेंटिफाई कीजिए और फिर उनको क्लब कीजिए। फिर एंड में देखिए कि आपके सबसे ज़्यादा मिस्टेक्स कौन सी आ रही है। जो सबसे ज़्यादा मिस्टेक आ रही है मतलब आपको उसके ऊपर ज़्यादा जो है ध्यान देने की जरूरत है, ठीक है। So first you have to do mocks, second you have to analyze the mocks, third is identify the mistakes and work upon them. Identify the mistake, identify and work on mistakes. So these are the three things that you have to do in the month of November, ठीक है। क्या क्या करना है एक बार हम वापस क्विकली जो है रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले लीगल बेसिक्स करने हैं, आपके कॉन्सेप्ट जो हैं जितने भी आपने पढ़ रखे हैं, टॉर्ट के, कॉन्ट्रैक्ट के, लॉ ऑफ क्राइम्स के या फिर कॉन्स्टिट्यूशन के, सबको रिवाइज करना है एक बार, बेसिक्स समझने उनके। फिर उसके बाद जो है लीगल एक्सप्रेस पढ़नी है। उसके बाद जो लास्ट आपको करना है that is you have to do the legal current affairs compilation of this year, ठीक है, जिसमें, अ, जितने भी इंपॉर्टेंट लीगल करंट अफेयर्स हुए हैं या फिर लीगल, अ, जो जजमेंट्स आए वो करने हैं। फिर उसके बाद आपको करने हैं मॉक्स। मॉक्स में भी आपको मॉक्स सिर्फ करना नहीं है, करने भर के लिए नहीं करना है, आपको उन मॉक्स को एनालाइज भी करना है, because analysis is very much important. अगर मैं मॉक देता रहूं, मैं एनालाइज नहीं करूं, तो मेरी वीकनेस जो है वो वैसी की वैसी रहेगी, मेरी वीकनेस कभी स्ट्रेंथ नहीं बन पाएगी। तो एनालाइज हमें उस चीज़ में हेल्प करता है कि हम लोग जब अपनी वीकनेसेस को या गलतियों को जो है हम पहचानते हैं, उसको ऊपर वर्क करते हैं, तभी जाके वो हमारी स्ट्रेंथ बनती है, ठीक है। तो analysis is very much important, okay, you have to do that. So <coughs> these all are the things that you have to do for the month of November, that is कि जो आने वाले 30 दिन हैं उसके लिए आपको जो है करने हैं। If you do that diligently, if you do that sincerely, I assure you that you will score very good marks in the legal reasoning portion of CLAT 2024, and your journey to NLU will be very smooth, very easy, and you will feel proud of yourself, and you will make your parents proud as well. So thank you everyone. This was the last 30 day strategy for legal reasoning. I hope you Work on it and you achieve a good rank in CLAT 2025. Thank you everyone.